कुछ बात करते हैं आइसो थर्मल प्रोसेस की क्योंकि एकपर में कई बार यह दो नंबर मैं आपसे पूछा जाता है what is isothermal process, what is isobaric process, what is isochoric process, what is adiabatic process तो इन चारों को आप कैसे define कर सकेंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ देखिए isothermal process के अंदर होता क्या है इसमें temperature जो होगा system का वो constant रहता है हर step के अंदर तो आप इसको note down करेंगे इसकी definition the process in which temperature of the system remain constant during each step is called isothermal process यहाँ पर delta T यानि जो temperature का जो change है वो 0 रहेगा ठीक है delta किसको define करता है change को तो change in temperature is equal to 0, 0 रहेगा क्योंकि यहाँ पर जो temperature है वो constant है इस्थिर है ठीक है ना तो वो कम होगा ना जादा होगा इस्थिर रहेगा इसके बाद आता है isobaric process यहाँ पर प्रेशर जो होता है वो constant रहेगा राइट एक ऐसा थर्मोडाइनमिक्स प्रोसेस जिसके अंदर जो प्रेशर है वो constant रहेगा यानि change in pressure is equal to 0 यानि प्रेशर में जड़ा सा भी change नहीं होगा ना तो ना तो कम न जादा उसके बाद आता है what is isochoric process यानि यहाँ पर वोल्यूम जो रहेगा main main point आपको ध्यान अखना है जैसे for example isothermal है that means temperature is equal to constant यानि temperature वहाँ पर 0 रहेगा change in temperature 0 आइसो बारिक process में क्या होता है change in pressure 0 यहाँ पर प्रेशर जो होगा system का वो 0 रहेगा हर step के अंदर राइट चेंज इन प्रेशर 0 आइसो कोरिक के बाद आइसो कोरिक process की बात करें the process during which volume जो रहेगा system का वो 0 रहेगा change in volumes is equal to 0 एडियाबेटिक process में क्या होता है the process in which heat of the system remain constant यानि एक ऐसा process जिसमें system का जो heat है वो constant रहे हर step में क्या कहेंगे एडियाबेटिक process तो इस प्रकार से आपने दिखा कि temperature and pressure volume and heat इन चारू के respect में यहाँ पर दिया गया है thermodynamic process राइट कर दियाबेट